माता पिता की सेवा से कैसे जगाए अपना सोया भाग्य। राष्ट्रसंत पूज्य श्री ललित प्रभ जी की दिव्य वाणी।
नंबर एक, न्यायोपार्जित धन होना चाहिए सदगृहस्थ का। नंबर दो, सदाचारी जीवन होना चाहिए। नंबर तीन, स्व प्रशंसा और पर निंदा से बचा हुआ होना चाहिए। नंबर चार, बोलो बोलो बोलो, जीवन में सत्संग होनी चाहिए। और नंबर पांच जो भगवान ने कही है वो है माता पिता के प्रति भक्ति होनी चाहिए। क्या कहा है? मातृ पितृ भक्ति। शास्त्रों में कहा है माता पिता के प्रति जिन्होंने जन्म दिया, पाल पोस कर बड़ा किया, जिन्होंने जीवन का निर्माण किया, मेरे भाई उनके प्रति हर इंसान को अपने जीवन में भक्ति रखनी चाहिए। और कोई पुण्य कर पाओ या ना कर पाओ, और कोई सत्कर्म कर पाओ या ना कर पाओ, पर एक सत्कर्म तो इंसान को जरूर करना चाहिए। और वो सत्कर्म क्या है? मैं अपने माता पिता के प्रति उनके साथ प्रेम से जीऊंगा, उनके साथ सम्मान से जीऊंगा, उनके साथ अदब से जीऊंगा, उनके साथ कान कायदे से जीऊंगा, उनकी इज्जत करूंगा, उनके मान मर्यादा का ख्याल रखूंगा। मैं माता पिता के लिए भगवान ने शब्द दिया है भक्ति करूंगा। जैसे गुरुजनों की भक्ति होती है, जैसे प्रभु की भक्ति होती है, ऐसे माता पिता की भक्ति करो, क्योंकि दुनिया में सबसे बड़ा आप पर कोई प्रत्यक्ष उपकार है तो किसका है? प्रत्यक्ष उपकार सबसे बड़ा इस दुनिया में किसी का प्रत्यक्ष उपकार है? पत्नी का है, सोचो। बच्चों का है, सोचो। साले साली का है, सोचो। पड़ोसियों का है, सोचो। सोच सोच कर सोचो, इस दुनिया में सबसे बड़ा प्रत्यक्ष उपकार आप पर किसका है? बोलो बोलो, जोर से बोलो, जोर से बोलो। माता पिता का है। इंसान की जिंदगी में सबसे बड़ा अगर कोई प्रत्यक्ष उपकार किसी का होता है तो माता पिता का होता है। वो हमें मां अपने पेट में हमें रखती है। आपको पता है आदमी को पत्नी का प्यार तो जिंदगी के 25 साल के बाद मिलता होगा, 22 साल के बाद मिलता होगा, पर इस दुनिया में एकमात्र मां है जिसका प्यार आपको जन्म से 9 महीने पहले मिलना शुरू हो जाता है। अब आप सोचो, इससे बढ़कर दुनिया में भगवान और कौन हो सकता है जिसका प्यार, क्या कहा मैंने, क्या कहा, दिमाग में लो, जन्म लेने से कितने महीने पहले, जन्म लेने से भी 9 महीने पहले जिसका प्रेम आपको मिलना शुरू हो जाता है, वो दुनिया में मां होती है, वो हमारे जीवन में पिता होते हैं, वे हमारा पालन पोषण करते हैं। अपने बचपन को याद करो, छोड़ो, अपने पोता पोतियों को देखो कि उनके साथ उनके मम्मी पापा क्या क्या कर रहे हैं। आप ध्यान रखें, आदमी गजब का होता है, बच्चों को सब कुछ देना चाहता है और माँ बाप से सब कुछ लेना चाहता है। है कि नहीं? फिलोसॉफी बुद्धि लगाओ। हम्म? आदमी बड़ा गजब का होता है, अपना सब कुछ बच्चों को तो देना चाहता है और माँ बाप के साथ जितना माल है वो लेना चाहता है। उसके मन में ये तो आता है मैं अपने बच्चों के लिए 5 लाख ये कर दूं, अपने बच्चों के लिए 10 लाख ये कर दूं, अपने बच्चे के लिए 2.5 करोड़ यहां कर दूं, पर उसे जीवन में कभी याद नहीं आता अपनी बूढ़ी मां के लिए भी मैं 2.5 लाख खर्च कर दूं, बूढ़े पापा जी के लिए 5 लाख खर्च कर दूं। आदमी बच्चों को देना चाहता है और मां बाप से जब धन का बंटवारा होता है, चार हिस्से होते हैं, तीन भाई हैं तीन हिस्से होते हैं, दो भाई हैं दो हिस्से होते हैं। आदमी का मन करता है ये ये पापा जी का माल मेरा, ये मम्मी जी का माल मेरा, ये माल मेरा, ये माल मेरा। माँ बाप को लूटना चाहता है और बच्चों के लिए लुटाना चाहता है। माँ बाप का लेना चाहता है, बच्चों को देना चाहता है। मैं जीवन का पाठ आपको यह बता रहा हूं, आज से मन बना लें। जो लोग भी देश और दुनिया में हमें सुन रहे हैं, मैं हर युवक से, हर बहन से, हर बहू से, हर व्यक्ति से अनुरोध करना चाहूंगा, मन बना लो, हम अपने माता पिता की भक्ति करेंगे, उनकी सेवा करेंगे, उनकी शुश्रूषा करेंगे। अरे वे लोग किस्मत वाले होते हैं जिनको माँ बाप की सेवा करने का सौभाग्य मिलता है। मेरे भाई याद रखना, पत्नी भगवान का दिया हुआ उपहार है, पर माँ बाप तो उपहार में आए हुए भगवान है। याद रखना, पत्नी भगवान का दिया हुआ उपहार है, खूब प्रेम दीजिए, पर माँ बाप तो उपहार में वे भगवान हैं। उनकी खूब सेवा शुश्रूषा, उनका पूरा ख्याल रखना, ये तो हर किसी इंसान का धर्म होता है। क्या क्या करें? अगर आपके घर में बूढ़े दादा दादी हैं, आपके घर में बूढ़े मम्मी पापा हैं, मैं आपको बताता हूं क्या क्या करें। नंबर एक, दिन में दस मिनट उनके पास जरूर बैठा करें। चौबीस घंटा उनको भाग्य भरोसे मत छोड़िए कि आपके, आप सोचते हैं आपकी पत्नी है समय पर खाना दे देगी, वो खा रहे हैं, घर में पड़े हैं। तिरस्कार पूर्वक अपने घर में अपने माता पिता को मत रखिए कि घर में पड़े हैं, जिंदगी जी रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं। उनका पूरा सोया सुसुसा का, तो मैंने कहा दिन भर में पंद्रह मिनट कभी बूढ़ी माँ के पास जाकर जरूर बैठो, माँ आपका कैसा है, माँ आपके क्या हालचाल है, मम्मी आप साता में हो, कोई कामकाज बताओ, कोई खर्चा पानी करना हो मम्मी बताओ, कोई आपको सत्कर्म में करना हो, कोई भगवान के मंदिर में लगाना हो, कोई अच्छे काम में लगाना हो, मम्मी मुझे बताओ, मम्मी आपके मन को सुख है ना। और बैठे बैठे दो मिनट उनके पाँव भी दबा दो। क्या कर दो? और आप पता है जब आप ऐसे ऐसे पाँव दबाएंगे, वो नब्बे साल की बूढ़ी डोकरी अपना हाथ यूं हिलाते हुए लाएगी, कहाँ लाएगी? आपके माथे पे रखेगी। बेटा भगवान तने कहीं करे, कहीं बोलेगा भगवान तने सुखी रखे। याद रखना, वो नब्बे साल की बूढ़ी डोकरी के हाथ एक लोटा पानी तो नहीं उठा सकते हैं, पर हाथों में ताकत यह है कि तुम्हारे जीवन का कल्याण तो कर ही सकते हैं। एक लोटा पानी वो उठा सके ऐसी तो उनके हाथ में ताकत नहीं है, पर वो हाथ अगर आपके माथे पर आ गया तो वो आपके पूरे जीवन भर का कल्याण कर दे। ये उन कांपते हुए हाथों में भी ये ताकत है कि अगर उनका हाथ आपके शीश पर आ गया, वे लोग बड़े किस्मत वाले हैं जिन्होंने अपने माँ बाप की सेवा की, जिन्होंने उनके बुढ़ापे को खुशियां दी, जिन्होंने उनके बुढ़ापे को आनंद भरा बिताया, उनके बुढ़ापे को बहुत धर्म, आराधना, सुख, शांति के साथ पूरा किया। क्योंकि दुनिया में हर चीज लौट कर आती है, आपका बुढ़ापा भी आपके सामने आने वाला है और तब आपको याद आएगा, ओ मैंने कौन से अपनी सासू माँ को गर्म रोटियां खिलाई थी, अब मेरी बहू भी मुझे ठंडी रोटियां खिलाई है, मैं अपनी सासू माँ का ध्यान नहीं रखती थी, मेरा भी ध्यान नहीं रखा जाता है। हर चीज दुनिया में क्या होती है, क्या होती है, क्या होती है, बुद्धि लगाओ, हर चीज दुनिया में क्या होती है, लौट कर आती है। मुझे याद है एक युवक पत्नी बहुत ज्यादा जिद पे अड़ गई, मैं आपके पापा को नहीं निभा सकती, मैं आपके पापा को नहीं निभा सकती, मैं आपके पापा को नहीं निभा सकती। और अंततः वो युवक एक दिन अपने पिता को समझा बुझाकर लोहे की एक पेटी हाथ में लेकर पहुंच गया किसी एक वृद्धाश्रम में और जाकर के पिताजी से कहा, पिताजी अब आप यहां रह लो, अब वो मैं क्या बताऊं, मैं इसको बहुत समझा चुका हूं, वो पत्नी आपकी बहू नहीं मान रही, कहती है मैं नहीं रह सकती, मैं नहीं संभाल सकती, पापा आप यहां रहो, आराम से रहो। पिता ने कहा बेटा कोई दिक्कत नहीं है, मैं तो हर जगह रह लूंगा बेटा, मुझे तो वहां भी कोई दिक्कत नहीं थी, तेरी इच्छा है यहां रहने की, मुझे यहां भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है बेटा तू रुक, मैं कुछ अभी यहां वृद्धाश्रम में व्यवस्था करता हूं। वो अंदर गए, बेटा कार में बैठा हुआ बाहर से सब देख रहा है कि उसके पिताजी मैनेजर से बहुत घुल मिल कर बातें कर रहे हैं, मैनेजर बड़ा मुस्कुरा रहा है, हिल मिल जुल रहा है, हाथ मिला रहा है और बड़ा हिल मिल जुल कर बड़ा स्वागत पूर्वक उनको अंदर ले रहा है। वो समझ नहीं पाया कि क्या ये वृद्धाश्रम का मैनेजर पिताजी का पहले पूर्व परिचित है। पिताजी तो अपनी लोहे की पेटी लेकर अंदर रूम में, उनको रूम मिल गया, अंदर चले गए। और तब वो ऑफिस में जाकर उस युवक ने मैनेजर से पूछा, मैनेजर साहब एक बात बताओ, मेरे पापा जी आपसे इतने घुल मिल कर बातें करते हैं, क्या आप पूर्व परिचित है? हाँ हाँ बेटा, मैंने बहुत अच्छी तरह से जानता हूं, अभी तो मैं वृद्धाश्रम में मैनेजर हूं, आज से 35 साल पहले मैं एक अनाथालय में मैनेजर था, आज मैं एक वृद्धाश्रम में मैनेजर हूं, पर आज से 35 साल पहले मैं एक अनाथालय में मैनेजर था। और बेटे तुझे कैसे बताऊं, तब ये वहां रोज आया करते थे क्योंकि इनके संतान नहीं थी, तुम्हारे पिता के संतान नहीं थी। ये रोज आकर मुझे समझाते थे, मुझे एक बच्चा गोद दे दो, मुझे एक बच्चा गोद दे दो। पर हमारे अनाथालय में इतनी लंबी लाइन लगी रहती थी बच्चे के लिए कि इनको बच्चा मिल नहीं पा रहा था। अंततः एक दिन इन्होंने इतना ज्यादा गिड़गिड़ाया होगा मेरे सामने, वहां के अध्यक्ष मंत्री के सामने, कि आप जो कहेंगे मैं करने को तैयार हूं, मैं जीवन भर आपका ऋणी और आभारी रहूंगा, मुझे एक बच्चा आपके यहां से गोद दे दो, क्योंकि अन्यथा मैं बिना बच्चे के दुनिया से चला जाऊंगा। और तब प्यारे बेटे, उस वृद्धाश्रम के मैनेजर, उस वृद्धाश्रम का मैं ही मैनेजर था, मैंने अध्यक्ष मंत्री को समझाया और तब तुम्हारे पिता उनके घर पर गए, उनको बहुत समझाया, बहुत मिन्नतें की और हो सकता है बड़ा दान भी वहां पर दिया होगा। और तब कहीं जाकर के वो एक बेटा वहां से अनाथ बच्चा गोद लेकर अपने घर आए। बेटा मैं तब से इनको जानता हूं जब ये अनाथ बच्चा गोद लेकर अपने घर पर आए थे। बेटे ने मैनेजर से बात पूरी की, बाहर आया, गाड़ी में बैठा, तो इसका मतलब मेरा यो महान पिता है जिसने मुझे गोद लिया, पर जीवन में कभी एहसास नहीं होने दिया कि मैं उनका जाया बेटा नहीं हूं, आया बेटा हूं, गोद लिया बेटा हूं। वो अपने आप को माफ न कर पा रहा था कि मैं कितना बड़ा पाप कर दिया मैंने, कि जिस पिता ने मुझे अनाथालय से गोद लेकर घर बसाया उसी को मैंने वृद्धाश्रम में पहुंचाया।
वो अंदर गया, अंदर गया और अंदर जाते ही अपने पिता के पांव में गिर पड़ा और कहने लगा, पिताश्री मुझे माफ कीजिए, आज मुझे पता लगा कि आप चलते फिरते भगवान हो, ईश्वर हो। अरे आज मुझे इस बात का पता लग गया है कि आप मुझे अनाथालय से गोद लेकर आए थे, पर जीवन में आपने और मां ने कभी मुझे एहसास नहीं होने दिया कि मैं गोद लिया बच्चा हूं। आपने मुझे इतना प्रेम, इतना प्यार, मेरी जिंदगी को इतनी खिलावट दी, आप वापस घर चलिए। और तो वो जबरदस्ती अपने पिता को घर लेकर आता है और जैसे ही घर पहुंचता है, बहू तो वही चिल्लाती हुई, अरे छोड़ के नहीं आए, मैंने पहले ही कहा था ना। तब उन्होंने कहा था, अब इस घर को छोड़ने की बारी पिता की नहीं, अब इस घर को छोड़ने की बारी तुम्हारी है। चाहो तो पीहर जा सकती हो और चाहो तो घर में रह सकती हो। मैं रहूं या ना रहूं, तुम रहो या ना रहो, ये घर का मालिक पिता मां, मेरे पिता इस घर में आजीवन रहेंगे। भगवान हमें कहते हैं हर कोई व्यक्ति माता पिता की भक्ति जरूर करो मेरे भाई। समाज में जाकर ट्रस्टी बनकर समाज की सेवा बाद में करना। Lions Club, Rotary Club, Mahavir International जैसी संस्थाओं के अध्यक्ष, मंत्री, मेंबर बनकर दुनिया की सेवा बाद में करना। समाज के ट्रस्टी अध्यक्ष बनकर दुनिया की सेवा बाद में करना। किसी ट्रस्ट के अध्यक्ष मंत्री बनकर सेवा बाद में करना। अगर आपके घर में नब्बे साल की बूढ़ी दादी माँ, बूढ़ी माँ है, अपनी सेवा की शुरुआत समाज के ट्रस्ट में जाकर बाद में कीजिएगा। पर घर में अगर बूढ़े दादा है, बूढ़े पापा है, बूढ़ी मम्मी है, अपनी सेवा की शुरुआत पहले वहां से कीजिएगा। जो व्यक्ति वहां सेवा न कर पाया और बाहर जाकर सेवा का अभिनय करता रह गया, उसकी सेवा उसे कभी परिणाम नहीं देती। दुनिया में मोबाइलों में फोर जी होते हैं ना, मैं जीवन का पाठ पढ़ाना चाहूंगा। अब मैं दे, आपको देता हूं जीवन के नए फोर जी। दिमाग में लो, फोर जी हर किसी के मोबाइल में चल रहा है, फोर जी हर किसी के मोबाइल में चल रहा है फोर जी। नंबर एक, पहला जी है प्रभु जी। बोलो बोलो, फोर जी का पहला जी क्या है? सब बोल लो। फोर जी का पहला जी है प्रभु जी, फोर जी का दूसरा जी है गुरु जी, पर फोर जी का तीसरा जी है पिताजी, और फोर जी का चौथा जी है माता जी। जिसके पास ये फोर जी होते हैं, दुनिया में उसका कोई बाल बांका नहीं कर सकता। और याद रखना, आपके मोबाइल के फोर जी का नेटवर्क तो कभी भी हिल सकता है, पर आप कितने भी भयंकर जंगल में क्यों ना हो, ये जो मैंने फोर जी का नेटवर्क दिया है ना, ये कभी भी हिलने वाला नहीं। गारंटी है मेरी, दावा करता हूं, दुनिया के कैसे भी भयानक जंगल में आप विपत्ति में फंसे हुए हों, आपके मोबाइल के फोर जी फेल हो सकते हैं, पर जो मैंने आपको फोर जी दिए वो कभी फेल नहीं हो सकते। इसलिए मन बना लो, आज से मैं अपने माता पिता की भक्ति करूंगा। तो मैंने पहला काम दिया, पंद्रह मिनट उनके पास जरूर बैठो। नंबर दो, अगर वो वयोवृद्ध हैं तो दूसरी आदत जरूर डाल दो, रोज चौबीस घंटे में एक बार, चाहे उनके साथ बैठ के नाश्ता करो, चाहे उनके साथ बैठ के भोजन करो, चाहे शाम का भोजन करो, जब भी आप करते हैं चौबीस घंटे में एक बार एक भोजन उनके साथ बैठकर जरूर कीजिए।
मुझे नहीं पता कि आपके घर में ऐसा कौन सा काम होता है जिसको करने से पुण्योपार्जन होता है, पर मैं दावे के साथ कहता हूं, अगर आपने बूढ़े माँ बाप की सेवा की तो उससे पुण्योपार्जन होगा। आपने पत्नी को साड़ी दिलाई तो पुण्योपार्जन होगा। आपने पत्नी को हीरे का सेट दिलाया, पुण्योपार्जन होगा। आपने बेटे को पढ़ने के लिए बारह लाख रुपया खर्च करके विदेश पढ़ने को भेजा, कोई पुण्योपार्जन होगा? हो या ना हो, पर आपने बूढ़े माँ बाप के दिल को खुशियां दी है, मैं दावे के साथ कहता हूं आपको हंड्रेड परसेंट पुण्योपार्जन होगा। भव भव का आपका निस्तार होगा अगर आपने बूढ़े माँ बाप के दिल को खुशियां दी है। भगवान ने हमें शास्त्रों में कहा है, हर कोई व्यक्ति जीवन का ये पांचवां धर्म अपने जीवन के साथ जोड़े और वह है माता पिता की भक्ति करे। केवल सेवा नहीं कहा, उन्होंने शब्द दिया है भगवान ने, और वह भक्ति करे। भक्ति करने का मतलब है आनंद पूर्वक करते हैं। हम जब भक्ति करते हैं ना, मंदिर में भगवान की हम भक्ति करते हैं, कितने फल फूल नैवेद्य महापूजन सब करते हैं, उस समय आनंद भाव से करते हैं, कंजूसाई से नहीं करते। ऐसे ही माता पिता की जब हम सेवा करें, कंजूसाई से नहीं, ठीक है अब ये पुराना पंखा चल ही रहा है। घरों में जाता हूं ना, मुझे दया आती है कुछ अमीर परिवारों के घरों में जाकर जब देखता हूं तीन बहुएं हैं, तीनों के रूम में एसी लगा हुआ है, खुद की पत्नी के लिए भी एसी लगा हुआ है, और तो और जहां पर वो मेहमानों को बैठाया जाता है ना, उसको क्या बोलते हैं, सोफा लगा रहता है, वहां वहां भी एसी लगा हुआ है। पर अंततः जब मंगल पाठ सुनाने के लिए दादी सा के रूम में वो नब्बे साल की डोकरी, बाप जी पधारिया, बाप जी पधारिया, पधारो बाप जी, पधारो बाप जी, देखा करता हूं न तो उनके कपड़े धुले हुए होते हैं, न उनके बिस्तरों की सफाई होती है, उनके कमरे में एसी तो छोड़ो, कूलर तो छोड़ो, नया पंखा भी नहीं होता, वही पचास साल पुराना गुर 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 गुर। क्या ये दिन देखने के लिए ही उन्होंने आपको पैदा किया था? ये दिन देखने के लिए क्या गजब होता है। जो बहू कल घर में आती है उसके लिए तो हमें याद आता है कि उसके लिए चकाचक रूम बनना चाहिए। मुझे कोई पूछे कि घर में सबसे सुंदर बेडरूम किसका होना चाहिए, तो मैं आपसे कहूंगा अगर आपके नब्बे साल की दादी से आए तो सबसे सुंदर बेडरूम उनका बनाइए, क्योंकि घर की असली मालकिन वो है। घर की जमीन के जो नौ करोड़ का प्लॉट है ना, उसकी मालकिन आपकी बहू नहीं, आपकी पत्नी नहीं, आपकी मां है, जिसके नाम पर वो प्लॉट है। ये उनकी दया, करुणा और प्रेम है कि नौ करोड़ का प्लॉट आपको दे रखा है। और ये आपकी गलती है, ये आपकी कमजोरी है कि आपने उनको कार के गैरेज जैसी जगह में डाल रखा है। एक व्यक्ति ने आठ करोड़ रुपए खर्च करके अपना आलीशान मकान कोठी बनाई। चार बेटे, चार बहुएं, आठ पोते पोतियां, सबने घर पे कब्जा कर लिया। ये वाला रूम उनका, ये वाला रूम उनका, ये वाला रूम उनका, वो वाला रूम उनका, और तो और बाकी कमरों पर बच्चों ने कब्जा कर लिया। घर में एक कमरा भी खाली न रहा। बहुओं ने बच्चों ने मिलकर निर्णय कर लिया, अपने कार का गैरेज खाली है ना पापा जी, आप उसमें रह लो।
बच्चों के मुंह में आदमी ऐसा होता है कुछ बोल नहीं पाता। कार के गैरेज में ही दादाजी अपनी जिंदगी जी रहे थे। संयोग की बात, गांव में किसी संत का आना हुआ और वो दादाजी उस एक दिन महाराज के पास गए, अपनी करुण क्रंदन कहने लगे, बाप जी मैं 10 करोड़ मकान बनाया, 8 करोड़ मकान बनाया, बाप जी मैंने हमारा टाबर गैरेज में गाल दिया, बाप जी सुख से रोटी भी नहीं देते हैं, अरे 5 बार आवाज देता हूं, अरे भोजन भेज दो, भोजन भेज दो, भोजन भेज दो, तब कहीं 1 घंटा बाद नौकर 2 रोटी और दाल लाकर थाली में रख देता है, बाप जी मारो कहीं जीवन नहीं हो बाप जी। पता नहीं उस संत को किसने प्रेरणा दी होगी, उन्होंने उनको कुछ पाठ पढ़ाया। किसको? किसको? दादाजी को पाठ पढ़ाया। पूछा आपके बैंक में कितने रुपए हैं? कहा मेरे पास डेढ़ दो लाख रुपए तो है। तो कहा ये डेढ़ दो लाख खर्च करने का रास्ता बताता हूं और फिर देखो तुम्हारे क्या होते हैं। और कहते हैं तब दादाजी घर आते हैं और आकर के सबको कहते हैं, घर वाले बच्चों को बहुओं को बुलाकर कहते हैं, अजी सुनो सुनो, मेरे कोई पुराने रुपये 2.5 लाख रुपये आए हैं और मैं तुम सब लोगों को फ्लाइट की टिकट बनाकर मसूरी घूमने के लिए भेज रहा हूं 15 दिन के लिए। होटल भी मैंने वहां पर बुक करा दी है और हवाई जहाज की टिकट भी बना रहा हूं, सबको घूमने के लिए भेज रहा हूं। बच्चे बड़े खुश हुए कि 10 करोड़ का मकान आया सो आया, ये 2.5-3 लाख और फोकट में आ रहे हैं पापा जी के। टिकटें बन गई, पोते पोती बड़े खुश है, दादा हमको मसूरी भेज रहे हैं, दादा हमको मसूरी भेज रहे हैं। बहुएं बड़ी खुश कि ये भी मसूरी घूमने की व्यवस्था फ्री में हो गई। बा गए, 15 दिन घूम फिर कर वापस आए, अपने ही मकान में देखा, नंबर 1 बाहर में नेम प्लेट चेंज, नंबर 2 अंदर घुसने लगे तो चौकीदार ने कहा, ओ भाई साहब आप कौन हो, कहां जा रहे हो? अरे उनका हम घर के मालिक हैं, घर के अंदर जा रहे हैं। कि नहीं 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 नहीं, इस घर के मालिक। तभी अंदर से घर का मालिक निकल के, हाँ भाई कौन लोग हो तुम लोग? उन्होंने कहा तुम कहां से आए इस घर में, हैं? तुम कहां से आए? हैं? ये हमारा घर है यार, हम छोड़ के गए हैं, हमारा घर, हमारा सब सामान वामान पड़ेगा, कुछ नहीं है, सब गया, तुम्हारे बाप ने मकान बेच दिया। वो चौंके कि हमारे पापा जी ने मकान भेज दिया। तभी संयोग की बात, वो संत उधर से आहार के लिए निकल रहे थे और चारों बच्चों ने जाकर संत का पांव पकड़ के कहा, देखा बाप जी देखा हमारे पापा जी कैसे निकले, अरे मकान बेच दिया हमारा, हमें तो मसूरी घूमने भेजा, पीछे मकान बेच दिया। संत ने मुस्कुराकर कहा, क्यों दुखी होते हो, जो बोएगा वही पाएगा, तेरा किया आगे आएगा। अरे सुख दुख है क्या फल कर्मों का, जैसी करनी वैसी भरनी। क्या सोचते हो आप लोग भी तभी सुधरोगे जब आपके पापा जी यहां तक की हिम्मत करेंगे? हुँ? कब सुधरोगे?
और मैं इसीलिए भगवान जो हमें जीवन का पाठ पढ़ा रहे हैं, मैं आपसे कहूंगा नियम बना लो, माता पिता की भक्ति करेंगे आज से शुरू करो। चलो सुबह से सांझ तक बताता हूं। सुबह उठते ही पहला पुण्य कार्य जरूर किया करो। सुबह उठकर अपने घर के वयोवृद्ध माता पिता को ईश्वर तुल्य मानकर, भगवत तुल्य मानकर उनके श्री चरणों में घुटने टिका के हमेशा प्रणाम किया करो। मैं सच कहता हूं, अगर आपको लगे आपकी कोई भाग्य दशा खराब है, आपके कोई शनि हावी है, राहु केतु हावी है, मंगल हावी है, ग्रह दशा आपकी विपरीत है, और कोई काम करे या ना करे, किसी पंडित के पास जाने के बजाय मैं आपको सरल रास्ता बताता हूं। और आप केवल एक काम करना, नौ महीने तक मेरे कहने पर, एक संत की वाणी पर श्रद्धा करके नौ महीने तक अपने घर के पूज्य माता पिता को घुटने टिका के प्रणाम कर लो। सुबह सुबह उनके आशीर्वाद ले लो, दुआओं की दौलत ले लो। अगर नौ महीने के अंदर अंदर आपके नवग्रह अनुकूल न हो जाए तो आप मुझसे कहना। नियम बना लो, आज से संकल्प कर लो कि मैं आज से रोज श्रद्धा पूर्वक, भक्ति पूर्वक, भाव पूर्वक कभी भी ये पाप मन में मत आने देना कि मम्मी पापा ने मेरे लिए किया ही क्या। अरे दुनिया में एक वो ही तो है जिन्होंने सब कुछ आपके लिए किया, और किसी ने क्या किया? दुनिया में एकमात्र वो ही है जिन्होंने सब कुछ आपके लिए किया, जन्म दिया, पाल पोस कर बड़ा किया, खाने पीने लायक बनाया। तो आज से मन में संकल्प कर लो कि मैं रोज सवेरे अपने पूज्य पिताजी और माताजी को घुटने टिका के, मुंह से बोल लो, जो लोग सुन रहे हैं सब मुंह से बोल लो, घुटने टिका के उनको प्रणाम करूंगा। क्योंकि जो व्यक्ति सुबह उठकर अपने माँ बाप के सामने घुटने टिका देता है, उस व्यक्ति को जिंदगी में किसी और के सामने घुटने टिकाने की जरूरत नहीं पड़ती है। और एक बात बताऊं, प्रणाम करने से उनको कुछ नहीं मिलेगा, प्रणाम का जब भी परिणाम मिलेगा वो आपको मिलेगा। प्रणाम का परिणाम उनको क्या मिलेगा, वो तो आशीर्वाद देके फ्री हो जाएंगे, पर प्रणाम का जब भी परिणाम मिलेगा वो आपको मिलेगा, आपको खुद को मिलेगा। तो अपने आप को मोटिवेट करते हुए निर्णय लीजिए, मैं रोज सुबह उठकर अपने पूज्य माताजी को, अपने पूज्य पिताजी को घुटने टिका के प्रणाम करूंगा। और प्रणाम करने के बाद दूसरा काम जरूर कीजिए, दो महीने में एक बार उनके लिए कोई अच्छी चीज लाकर जरूर दे दीजिए। वो भले ही मना करे, नहीं माँ नई साड़ी पहन लो, अच्छी साड़ी पहन लो, ये पहन लो, वो तो देखो कंजूस जीवड़े हैं, उनसे धन का खर्चा नहीं होगा, उनको लगता है बच्चों के लिए छोड़कर जाऊं, उनको हमेशा ये लगता है बच्चों के लिए छोड़कर जाऊं। वो एक नई साड़ी भी आपकी माँ खरीद के लाने वाली नहीं है, पर आप अपनी तरफ से जरूर दीजिए। और मैं तीसरा नियम दूंगा, महीने में आप जितना भी कमाते हैं, ठीक है ना, जितना भी कमाते हैं, मन बना लो आज से मैं कि अपनी कमाई का एक परसेंट, अगर आप पांच लाख कमाते हैं तो कितना होगा एक परसेंट?
पांच हजार। और दस लाख कमाते हैं तो दस हजार। कुछ मत कीजिए, वो पांच हजार रुपये ला करके अपनी माँ की गोद में रख दीजिए। एक तारीख होते ही, माँ ये पांच हजार रुपये हैं, आपको जहां भगवान की सेवा में, अच्छे काम में, सत्कर्म में, गुरुजनों में, सातों क्षेत्रों में है, श्रावक श्राविका, धर्म, आराधना, पूजा पाठ, मंदिर, जहां आप खर्च करना चाहें ये आप खर्च कर देना। मैं आपको फिर बता दूं, बूढ़े लोग इतने दिलदार नहीं होते कि आप जो देंगे वो खर्चा कर देंगे, वो भी बचा हुआ अंत में आप ही के हाथ आएगा, ठीक है ना। वो इतने भी दिलदार नहीं होती कि सारा का सारा खर्चा कर देंगे, वो हजार पांच सौ खर्चा करेंगे, चार हजार फिर भी बचा के रखेंगे और अंत में वो भी काम आएगा। पर मैं हर एक से कहना चाहूंगा, जब हम अपने बच्चों को हाथ कर देते हैं, अपनी पत्नी को हाथ कर देते हैं, तब हमें यह याद क्यों नहीं आता कि मैं अपनी पिचासी साल की मां को भी पांच हजार रुपया महीने का हाथ खर्च दूंगा, ताकि अगर उसकी इच्छा हो गई है कि मैं मंदिर में आई हूं और आरती का चढ़ावा लेना है तो वो भी पंद्रह सौ का चढ़ावा ले सके। नहीं तो सोचती है यार फिर बच्चे को कहना पड़ेगा पंद्रह सौ रुपया निकाल, छोड़ो नहीं लेते। मन बनाओ। मैंने कहा ना, भगवान कहते हैं माता पिता की भक्ति करो, और भक्ति करने का तरीका यह है अपनी कमाई का एक हिस्सा उनके हाथ में दो ताकि वो सत्कर्म करेंगे। अब मैं आपको बताऊं, आप जो उन्हें पांच हजार देंगे ना, वो कहां लगाएंगे? मंदिर में, गुरुजनों में, साधु साधियों की सेवा में, तीर्थ में। अब बताओ जब वहां लगाएंगे तो वो उतना ही वापस घर में आएगा कि सौ गुना आएगा? कितना आएगा? सौ गुना आएगा। पता लगा भाई साहब मैंने खर्चा पांच हजार कराया है और आमदनी पांच लाख की व्यवस्था कर दी है, ठीक है ना। खर्चा केवल पांच हजार करने का कहा है, वो भी आप मां को देंगे, मुझे एक पैसा नहीं लेना, पर आपके घर में वापस पांच लाख आ सके हर महीने, मैंने इसका बंदोबस्त कर दिया। और सच्ची कहता हूं, करके देख लेना, परिणाम ना आए तो मुझे कहना। माता पिता की भक्ति करो मेरे भाई, माता पिता की भक्ति करो। और माता पिता की भक्ति में एक काम और करो, अगर आपकी मां बूढ़ी है, जब आप बच्चे थे तो याद करो पापा जी आपको स्कूटर में बैठाकर, मोटरसाइकिल में बैठाकर, एक्टिवा में बैठाकर, लूना में, पहले एक लूना आती थी ना, है, लूना विक्की, उनमें बैठा बैठा कर आपको स्कूल छोड़ने जाते थे। अब जब वो मंदिर जाने के लिए घर से निकलती है ना, झट से उनके साथ आओ और कहो मां मैं चलता हूं, आपको मंदिर छोड़कर आता हूं, ठीक है। उनको अकेले सीधे मंदिर के लिए रवाना मत होने दो, क्योंकि आप बच्चे थे, आपके पांव नहीं संभलते थे, इसलिए वो आपको पहुंचाने आते थे। अब वो बूढ़े हो गए, उनके पांव नहीं संभलते हैं, आप उनको मंदिर तक पहुंचाने के लिए जाओ और पूछ लो, मम्मी जी मंदिर में कितनी देर, घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, जितनी आपके छो रुकिए, मैं वापस आ जाऊंगा लेने के लिए। और जब वो कहे बेटा एक घंटे बाद मैं निकलूंगी, एक घंटे बाद उनको वापस गेट पर मिलो, क्योंकि जब आप स्कूल से आते थे ना तो वो इंतजारी करते हुए आपको घर के दरवाजे पर आपकी माँ मिला करती थी। मेरे भाई हर चीज को दोहराना होगा, मन मना लो, मैं अपनी बूढ़ी माँ को अकेले भाग्य भरोसे, ऐसा नहीं कि माँ मैं बाजार जा रहा हूं चलो रास्ते में महावीर बाग छोड़ देता हूं, नहीं, कि मैं बाजार जा रहा हूं, रास्ते में आपको मंदिर में छोड़ दूंगा, नहीं, मैं कहूंगा स्पेशल माता पिता के लिए घर से निकलिए और उन्हें कहिए, वो कहे मैं पैदल जाऊंगी, ठीक है मां मैं आपके साथ पैदल चलता हूं, आपको मंदिर तक छोड़कर आता हूं। वाहन से जाना है, मैं मंदिर तक छोड़कर आता हूं। अरे मेरे भाई, जो किया सो उन्होंने किया। ऋणी बनकर दुनिया से मत जाना, कर्जदार बनकर दुनिया से मत जाना, अपना फर्ज जरूर वापस निभा के जाना। मन बना लो। मेरी बातें कम उतरिए गले है ना कि मंदिर तक मां ने छोड़ने कौन जावे, अपने आप जा ही परा। और रोज का काम है, कोई एक दिन को काम थोड़ी है। अरे रोज का काम है तो रोज करो, क्योंकि आप अभी बचपन में रोज कपड़े खराब करते थे, वो रोज धोती थी। आप बचपन में रोज नहाते थे, वो आपको रोज संवारती थी। आप बचपन में रोज स्कूल जाते थे, सुबह सात बजे उठकर आपके लिए टिफिन नाश्ता तैयार करके रखती थी। आप रोज घर में वापस आते थे आपके लिए भोजन बना के, और आप भी कौन से कम थे, खाना खाने बैठते और भूल से मम्मी ने लौकी की सब्जी बना दी और आप खाते हुए कहे, आ, मम्मी मैंने लौकी की सब्जी नहीं भावे, हाँ? कहीं लौकी की सब्जी बना दी मैंने नहीं भावे। तब याद करो, तब मम्मी कहती बेटा रुक, ये नहीं कहती थी भावे तो खा नहीं तो भूखों रहे। मम्मी कहती थी रुक, और कहती थी रुक रुक पापा के लिए बनाई थी। झट से अंदर जाती थी, आठ भिंडी निकालती थी और हमारे लिए कुरकुरी भिंडी बनाकर और खट्टे मीठे टमाटर की सब्जी बनाकर थाली में डालती थी। वो हमारी मां थी। तब उन्होंने एक बार भी नहीं कहा बेटा खाना तो खा नहीं तो भूखों मर जा। कहा थे क्या कभी? सोचो मेरे भाई, गिनाना शुरू करो ना, कल सुबह भी दस बज जाएंगे, पर माँ बाप के उपकार कभी गिना नहीं पाएंगे। मैं इसीलिए आप सभी लोगों को, दुनिया भर में सुनने वाले हर इंसान को ये प्रेरित कर रहा हूं, अगर आप हमारी वाणी पर भरोसा करते हैं, हमारे वचनों पर श्रद्धा करते हैं, आप मानते हैं कि हमारे वचन आपके जीवन कल्याण का काम करते हैं, तो भगवान हमें आप सभी लोगों के लिए कह रहे हैं, और वह है माता पिता की भक्ति करो, मन बना लो। अगर वो बूढ़े हैं ना, क्या करेंगे? मंदिर तक उन्हें छोड़ने के लिए जाएंगे, ठीक है ना। और जब वो तैयार हो जाएंगे वापस उन्हें लेने के लिए भी जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है मेरे भाई। आप सोचते हैं मैं दस घंटा दुकान में बैठूं, मिलेगा वही जो किस्मत में लिखा के लाए हैं। ऊपर वाला बड़ा गजब का है, देता है तो छप्पड़ फाड़ कर देता है और लेता है ना तो थप्पड़ मार कर लेता है। जो भाग्य में है वो भाग कर आएगा और जो भाग्य में नहीं है वो आके भी भाग जाएगा। नसीब का मिलेगा, कहीं हाथ से नहीं जाएगा। पर माँ बाप की सेवा का सौभाग्य जीवन में जरूर ले लो। मैं मंदिर उन्हें छोड़ने जाऊंगा। साल में एक बार उनके साथ जाकर उनको तीर्थ की यात्रा जरूर कराइए। अरे हम श्रवण कुमार बनकर कंधे पर माँ बाप को कावड़ में बैठाकर अगर देश की यात्रा ना करा सकें, श्रवण कुमार ने तो कंधे पर यात्रा कराई थी, आप कार में तो करा सकते हैं, या ये भी नहीं है?
उसने तो कंधे पर अपने माता पिता को लेकर देश भर के तीर्थों की यात्रा कराई। हम कार में तो करा सकते हैं। मन बनाओ कि मैं मम्मी पापा को साल में एक बार पूछ लो, माता जी तीर्थ चलना है, आपके कौन से, नहीं बेटा नहीं, नहीं माँ चलना तो तय है, आप बताओ कौन से तीर्थ जाना है, शिखर जी जाना है कि पालितना जाना है कि हरिद्वार जाना है कि नाकोड़ा जाना है कि संकेश्वर जाना है कि नागेश्वर जाना है, जो आपकी इच्छा हो वहां लेकर जाएंगे। यूं नहीं कि बगल में रिंकारगिरी ले रहा है कि लो माँ तीर्थ यात्रा होगी, यूं मत करिए है। हाँ, हमेशा साल में एक बार घर के दादा दादी मम्मी पापा को तीर्थ यात्रा जरूर कराइए। नंबर पांच, अपना जो मोबाइल है ना, जो मोबाइल रखते हो, क्या कहते हैं उसको, मोबाइल में सबसे सामने स्क्रीन, तो अपनी मोबाइल में ऐसी सुविधा रखो, घर जाके आज माता पिता का फोटो खींच लेना, और जब भी मोबाइल पहला खोलो ना, लोग या तो खुद का फोटो रखते हैं या अपने मुन्ने का रखते हैं या अपनी धर्मपत्नी का रखते हैं। मैं कहूंगा चेंज करो, अगर आप चाहते हैं आपकी भाग्य दशा सुधरे तो आज से ये काम करना। मोबाइल जैसे ही खुले मां का दर्शन हो, पिता के दर्शन हो, माता पिता के दिव्य दर्शन करके अपने मोबाइल में जो भी आप बात शुरू करेंगे वो बात आपकी शुभ होगी। पर्स भी अगर आपके जेब में है तो आज से नियम बना लो, पर्स में भी एक छोटा सा फोटो अपने मम्मी पापा का रखो, ताकि जैसे ही खोलो आपको उनकी मीठी याद बनी रहे। जिसने आपके लिए सब कुछ किया, आप कुछ तो उसके लिए जरूर करो। क्या कहा मैंने? जिसने आपके लिए सब कुछ किया, आप कुछ तो उनके लिए जरूर कर लो। और अगर हम ऐसा करते हैं तो ऐसा करने से हम उनके प्रति हमारे मन में पलने वाले फर्ज को पूरा करते हैं और उनके कर्ज को कम करने का प्रयास करते हैं।